रेलवे में नौकरी देने के मामले पर कल यानी शुक्रवार की सुबह छह बजे से ईडी और CBI ने लालू परिवार और उनके रिश्तेदारों पर ताबड़तोड़ छापेमारियाँ शुरू कर दी। कई दस्तावेज, कई मामले और कई लोगों के नाम ईडी और CBI ने उजागर किए जिनका इस मामले से ताल्लुकात है। लालू परिवार के काफ़ी करीबी रहे अबू दुजाना, वो पूर्व विधायक रहे। उनके आवास पर कल सुबह छः बजे से ही ईडी और CBI की छापेमारी चलती रही। इसके साथ साथ लालू यादव के रिश्तेदार, उनके समधी और उनकी बेटियों के ऊपर में भी लगातार ईडी और CBI की छापेमारी चलती रही। कई दस्तावेज मिले हैं। कहा यह जा रहा है मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कि कई करोड़ के कैश बरामद हुए हैं, लाखों के गहने मिले हैं। इतना ही नहीं, उन्नीस सौ रुपये अमेरिकी डॉलर भी उनके यहाँ से बरामद किए गए हैं। लेकिन इन सब के बीच सबसे ज़्यादा जो चर्चा चल रहा है लालू यादव की तीन बेटियों का। आखिरकार उन तीन बेटियों का नाम ईडी और CBI की लिस्ट में क्यों आ गया, क्या मामला रहा, क्यों उनको ईडी और CBI ने आ, उनके ऊपर में छापेमारी शुरू कर दी। मामला तो लालू परिवार से जुड़ा हुआ था। लालू प्रसाद यादव के रेलवे में जब 2009 में 2004 से 2009 के बीच में वो रेल मंत्री थे, तब उन पर आरोप लगा कि उस वक्त उन्होंने रेलवे ग्रुप डी में नौकरी के बदले जमीन का जो मामला था, यानी कि रेलवे में नौकरी देते थे तो उसके बदले में जमीन लेते थे, ऐसा मामला उनके ऊपर में और ऐसे आरोप जो है वो लगातार लगे। लेकिन आखिरकार इन तीन बेटियों ने क्या कर दिया कि ईडी और CBI की छापेमारी इनके ऊपर में पड़ती रही। इस खबर को हम विस्तार से जानते हैं। लालू प्रसाद यादव की तीन बेटियां जिनके ऊपर में ईडी और CBI की जो छापेमारी चल रही है, चंदा, रागनी और हेमा, ये तीन बेटियां हैं जिनके ऊपर में ताबड़तोड़ छापेमारी की गई और इनके यहाँ से ये खबर बताया जा रहा है कि लाखों के गहने और करोड़ों के कैश जो है वो बरामद किए गए हैं। इतना ही नहीं, लालू परिवार के पटना, दिल्ली, रांची, मुंबई, यूपी और हरियाणा में यानी कि पंद्रह ठिकानों पर छापेमारी की गई। चार दिनों में दूसरी कार्रवाई छापे में तिरपन लाख नगद, उन्नीस सौ अमेरिकी डॉलर, दो किलो सोना और दस्तावेज मिले। इतना ही नहीं, बिहार के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव के दिल्ली स्थित मकान पे भी छापेमारी चली। आपको बताएं कि जो तीनों बेटियां हैं उनके ऊपर में क्यों पड़ी, तो रागनी और चंदा के बारे में बातचीत करें तो रागनी और चंदा ए के इन्फोसिस्ट प्राइवेट लिमिटेड में पूर्व निदेशक थी, जिसे कथित तौर पर एक अन्य अभ्यर्थी से भूखंड लिया गया। लालू परिवार ने अवैध रूप से अधिग्रहण कर चार भूखंडों की जो मिनिमम कंस्ट्रक्शन की सात दशमलव पाँच लाख में बेचा था, जिसका बाजार मूल्य तीन दशमलव पाँच करोड़ रुपए था।
ये चंदा और रागनी पर आरोप है। हेमा यादव को गिफ्ट में बासठ लाख रुपए की जमीन मिली थी। हेमा यादव जो इनकी बेटी हैं, उन पे भी ये आरोप लगा कि CBI द्वारा नौकरी के बदले में जमीन के मामले में केस दर्ज के मुताबिक हेमा यादव को हृदयानंद चौधरी ने पटना में तीन हज़ार तीन सौ पचहत्तर वर्ग फुट जमीन गिफ्ट में दी थी। इस जमीन की बाजार कीमत करीब बासठ लाख रुपए मापी गई थी। हेमा को ललन चौधरी नामक व्यक्ति ने तीन हज़ार तीन सौ पचहत्तर वर्ग फुट जमीन गिफ्ट दी थी, जिसकी कीमत बासठ लाख रुपए आंकी गई थी। आरोप है कि इन दोनों ने भूखंडों के बढ़ते भूखंडों के बदले रेलवे में नौकरी दी थी। तो इस तरीके से इन तीनों बेटियों पर आरोप है कि इन्होंने भी आ, इनके नाम पे भी जो ज़मीन है वो लिखा गया और इनके बदले में इन्हें नौकरी दी गई। इतना ही नहीं, लालू परिवार में उनकी बड़ी बेटी मीसा भारती पर भी आरोप है। इतना ही नहीं, तेजस्वी यादव पर भी आरोप लगाए जा रहे हैं। साथ ही साथ तेज प्रताप यादव पर भी जो मामले हैं वो भी लगाए गए हैं आरोप की तेज प्रताप यादव पर भी आरोप लगे हैं और साथ ही साथ इनके कई रिश्तेदार हैं उनके यहाँ भी ED और CBI की छापेमारी जो है वो चलती रही। तो इस तरीके से लालू परिवार की मुश्किलें लगातार बढ़ रही हैं। देखने वाली बात है कि 15 मार्च को कोर्ट में पेशी के वक्त क्या कुछ मामले निकल के सामने आते हैं। फिलहाल के लिए इतना ही। आप जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।